नमस्ते दोस्तों, मैं कविता। स्वागत है आपका अपने YouTube channel Radha ki Rasoi Bhiwani में। आज हम पानी पूरी बनाएंगे, तो चलो रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। हरी चटनी बनाने के लिए ग्राइंडिंग जार में एक मुट्ठी हरा धनिया, दस बारह पुदीने की पत्तियाँ, चार पाँच हरी मिर्च, चार पाँच लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा, हाफ टीस्पून काला नमक, हाफ टीस्पून रेगुलर नमक, तीन चार आइस क्यूब्स और थोड़ा सा पानी डालेंगे। एक टीस्पून अमचूर डालेंगे। जार को ढककर इन्हें ग्राइंड करेंगे। हमारी हरी चटनी बनकर तैयार है। एक कटोरी में हमने दो इमली ली है, इसे एक घंटा गर्म पानी में भिगो दिया था। इमली को मसलकर इसका पानी निकाल लिया। इसी में एक चम्मच गुड़ डाला है। इमली के पानी और गुड़ को दो मिनट तक अच्छे से उबालेंगे। इसके बाद इसे साइड में रखेंगे। प्लेट में हमने रेडीमेड पानी पूरी ली है। पानी पूरी को फ्राई करने के लिए पूरी की तरह तेज़ गर्म तेल में लो फ्लेम पर पहले एक पानी पूरी डालकर देखेंगे। तैर कर ऊपर आने पर ही पानी पूरी को निकालेंगे। इसके बाद ही थोड़ी थोड़ी पानी पूरी कढ़ाई में डालेंगे। लगातार इसे चलाते रहेंगे। सारी पानी पूरी हमारी फूलने लगी है। पानी पूरी को फ्राई करने में डेढ़ दो मिनट लगते हैं। कढ़ाई के किनारे लगाते हुए इसे निकालेंगे। एक बार और आप पानी पूरी आपको फ्राई करके दिखाते हैं। तेज़ गरम तेल में लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पानी पूरी को फ्राई करेंगे। पानी पूरी का थोड़ा सा कलर चेंज होने पर कढ़ाई के किनारे लगाते हुए निकालेंगे, जिससे कि एक्स्ट्रा तेल निकल जाए। सारी पानी पूरी इसी तरह फ्राई करेंगे। हमने सारी पानी पूरी फ्राई कर ली है। मिक्सिंग बाउल में दो हमने उबले हुए आलू लिए हैं, इन्हें छोटे टुकड़ों में तोड़ेंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे एक छोटा बारीक कटा प्याज, आधा कटोरी उबले हुए काबुली चने, आधा कटोरी अनार के दाने। मसालों में डालेंगे हाफ टीस्पून रेगुलर नमक, हाफ टीस्पून काला नमक, आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं, वन फोर्थ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून गरम मसाला। इन सभी को मिक्स करेंगे। हमारे आलू का मिक्सचर बन गया है। पानी पूरी का पानी बनाने के लिए मिक्सिंग बाउल या भगोने में डेढ़ गिलास चिल्ड वाटर डालेंगे, चार पांच आइस क्यूब्स डालेंगे और डालेंगे एक स्पून लेमन जूस, दो स्पून इमली और गुड़ का पानी, एक स्पून धनिया पुदीने की चटनी डालकर सभी को मिक्स करेंगे। मसालों में डालेंगे हाफ टीस्पून रेगुलर नमक, हाफ टीस्पून काला नमक, वन फोर्थ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टीस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला, वन फोर्थ टीस्पून काली मिर्च पाउडर, three tablespoon powder sugar और एक स्पून रायते वाली बूंदी डालकर सभी को मिक्स करेंगे। हमारा हमारी पानी पूरी की सारी तैयारी हो चुकी है। अंगूठी से पानी पूरी को तोड़कर इसे दोने या कटोरी में रखेंगे। इसके अंदर आलू का मिक्सचर रखेंगे, आप कम ज़्यादा रख सकते हैं। छोटे गिलास से पानी पूरी का पानी मिक्स करेंगे। अब पानी पूरी के पानी को पानी पूरी के अंदर डालेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट पानी पूरी का पानी बना है। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.